दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम हफ्ते भर की खबरों को लेते हुए, बल्कि उनकी खबर लेते हुए, सबसे पहले शनिवार की खबर से अपनी बात आज हम शुरू करेंगे। शनिवार को 24 अगस्त विपक्षी दलों का एक बड़ा डेलीगेशन पहली दफा जम्मू कश्मीर गया, जब से वहां पर हालात इस कदर बदले हैं कि घाटी के लोग भी घाटी को पहचान नहीं पा रहे हैं। आर्टिकल 370 और 35 ए के खात्मे और राज्य के डिवाइड किए जाने यानी विभाजित किए जाने के बाद ये पहला मौका है जब सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल वहां गया। इसके पहले विपक्ष के कुछ नेता वहां गए थे, वामपंथी दलों के लोग गए थे, लेकिन CONGRESS के पूर्व अध्यक्ष RAHUL GANDHI, CPI(M) के Sitaram Yechury, CPI के डी राजा, CONGRESS के दूसरे और नेता के सी वेणुगोपाल, आनंद शर्मा और डीएमके के तिरुचि शिवा, TMC के Dinesh Trivedi, लोकतांत्रिक जनता दल के शरद यादव, एनसीपी के माजिद मेनन और राष्ट्रीय जनता दल के मनोज कुमार झा, ये सारे लोग आज गए। और दिलचस्प बात यह है कि satyapal malik साहब जो गवर्नर हैं जम्मू कश्मीर के, उन्होंने कुछ दिन पहले कहा था कि RAHUL GANDHI और उनकी पार्टी समझ नहीं पा रही है स्टैंड हम लोगों का, हम लोग घाटी के बेहतरी के लिए सब कुछ कर रहे हैं, अगर उनकी इच्छा हो तो घाटी में आकर वो देख लें कि हालात कितने शांत हैं, कितना सद्भावनापूर्ण माहौल है, इसके लिए मैं उनका उनको सरकारी जहाज, हेलीकॉप्टर भी उपलब्ध करा सकता हूं। ये बात satyapal malik साहब ने की जो गवर्नर हैं। अब ये अलग बात है कि कुछ ही दिन के बाद उनका डिमोशन हो जाएगा और वो गवर्नर से लेफ्टिनेंट गवर्नर बन जाएंगे, लेकिन गवर्नर साहब ने न्योता दे दिया। अब भारतीय संस्कृति में न्योते का बड़ा महत्व है। लोग कहते हैं कि जब मेहमान मेहमानबाजी करते हैं, और जम्मू कश्मीर की मेहमानबाजी तो बहुत ही मशहूर रही है, लेकिन जम्मू कश्मीर के गवर्नर साहब ने मेहमानबाजी कैसे की, वो यूं कि जैसे ही इन डेलीगेशंस, ये जो डेलीगेशन था इसके जो नुमाइंदे वहां पहुंचे तो उनको सुरक्षा बलों ने घेरे में ले लिया और उनको श्रीनगर एयरपोर्ट से ही बहरंग वापस दिल्ली भेजा गया। कुछ देर तक जद्दोजहद होती रही कि उन्हें कम से कम घाटी में घूमने दिया जाए और श्रीनगर में कम से कम जाने दिया जाए, देखने दिया जाए कि हालात क्या हैं, कितनी शांति, कितनी सद्भावना है, लोगों की क्या दुख दर्द हैं, लोग मिलना चाहते हैं। अभी कुछ ही दिन पहले हमने देखा कि देश के अखबारों में, टेलीविजन चैनलों पर एक बड़ी शानदार तस्वीर आई और वो तस्वीर क्या थी? हमारे देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो कैबिनेट मिनिस्टर के बराबर हैं, वो दक्षिण KASHMIR के किसी इलाके में बाकायदा किसी छोटे बाजार में लोगों के साथ कुछ खा पी रहे हैं, एक प्लेट में लेकर कुछ लोग खा रहे हैं, कुछ और लोग भी वहाँ हैं जो उनके साथ भोजन कर रहे हैं, साथ में बात भी कर रहे हैं। तो ये शायद दर्शाने के लिए किया गया था कि 35 ए के खात्मे और 370 के खात्मे, राज्य को डिवाइड किए जाने के बावजूद भी विधानसभा का जो स्टेटस है उसको और ज़्यादा गिराने के बावजूद भी लोग वहाँ के खुश हैं और देखिए शांति है। अब मेरा ये कहना है इस खबर पर कि भाई अगर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार को आप वहाँ पर अलाउ कर रहे हैं और उनके जाने से अशांति नहीं हो रही है, जो किरदार हैं इस पूरे घटनाक्रम के प्रमुख किरदारों में से एक हैं, जो डिसीजन लेने वाले लोग हैं, तो जो विपक्ष के लोग हैं वो तो डिसीजन भी इस तरह का नहीं लिए हैं, उनको आप क्यों नहीं जाने दे रहे हैं? ये तो कुछ एक तरफा बात हो गई कि एक पक्ष के लोग तो जाएंगे लेकिन दूसरे पक्ष के लोग नहीं जाएंगे। एक जमाना हुआ करता था जब देश की जो सरकार होती थी स्वयं उसका एक नुमाइंदा डेलीगेशन इस तरह के मसलों पर लीड करता था और एक सर्वदलीय डेलीगेशन हुआ करता था। डेमोक्रेसी का तरीका ये है, जमहूरियत का जो राजकाज चलता है जमहूरियत में वो इसी तरह से चलता है, सहमति से, आपस में संवाद से, टकराव से नहीं। मुझे लगता है कि जम्मू KASHMIR के मामले में जिस तरह का बिहेवियर, जिस तरह का स्टैंड, जिस तरह का एक्शन, जिस तरह की चीज़ें दर्शा रही है ये सरकार, वो कहीं ना कहीं लोकतंत्र के लिए, जमहूरियत के लिए वाकई ख़तरनाक है। और ये भी एक खबर है, चलते चलते हम आपको बता दें इस खबर पर अंतिम टिप्पणी कि ये भी एक खबर मिल रही है, क्योंकि आज खबरें एक तरफा ढंग से चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ें देश के बारे में क्या हो रहा है, देश में और घटनाक्रम क्या है, इसको नहीं बताया जा रहा है टेलीविज़न चैनलों पर। लेकिन खबर ये है कि टेलीविज़न चैनलों के कुछ पत्रकार भी गए थे इस डेलीगेशन के साथ फॉलो करने, वहाँ पर कवर करने। उनमें से कुछ एक पत्रकारों के साथ, जिसमें कुछ महिला पत्रकार भी थीं, बदसलूकी भी वहाँ पुलिसिया बदसलूकी की गई है, ऐसा ऐसा रिपोर्ट किया गया है। मैं इस बारे में ठोस या बहुत विस्तृत जानकारी अभी आनी बाकी है, लेकिन ये एक घटनाक्रम है जो आपको मैं रिपोर्ट करना चाहता था। दोस्तों, हमारी जो दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खबर है वो है इस वक्त जो नाटकीय ढंग से जिस तरह p chidambaram, जो देश के वित्त मंत्री रहे हैं, जो देश के गृह मंत्री रहे हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। वो गिरफ्तार इसलिए उनको किया गया कि उन पर ये आरोप है कि वो और उनके बेटे आ, किसी ऐसे घोटाले में शामिल हैं जिस घोटाले के बारे में देश को, देश की एजेंसियों को जानकारी जो दी वो आईएनएक्स, जो एक आ, मीडिया संस्थान आ, बताया जाता है, एक, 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 एक संस्था बताई जाती है, उससे संबंधित है। और उसमें जो प्रभारी हैं, जो उसकी प्रभारी थी वो इस समय जेल में हैं और जेल में इसलिए हैं क्योंकि उन्होंने अपनी पुत्री के कत्ल में उनका नाम आया और उनके हस्बैंड का भी उसमें संलिप्तता पाई गई, तो वो स्वयं जेल में हैं। तो बताया ये जाता है कि एजेंसीज को उन्हीं की तरफ से ये पहली जानकारी मिली कि कैसे पूर्व वित्त मंत्री इस पूरे घोटाले में शामिल हैं और उन्हीं ने इस पूरे मामले में एक तरह से आ, उनका रोल रहा है। तब जाकर एजेंसीज एक्टिव हुई इसी राज में, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में, और उनकी गिरफ्तारी के लिए CBI और तमाम एजेंसी लग गई। इस बीच में घटना ये घटी कि आ, हाई कोर्ट ने तो उससे पहले ही चिदम्बरम की गिरफ्तारी को ज़रूरी बता दिया था। जब वो वहाँ गए सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट में भी एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट, दूसरी बेंच से एक एक बेंच से दूसरी बेंच, बेंच ये मामला चलता रहा और कुल मिलाकर उस दिन सुप्रीम कोर्ट से कोई फैसला नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शुक्रवार को सुनवाई करेंगे। इसी बीच में उन्होंने बाकायदा CBI ने उनके घर को की दीवारों को फांद करके उनको गिरफ्तार किया। इसको लेकर बहुत सारा विवाद चला और विवाद में ये कहा गया कि CBI को आखिर क्या इतनी जल्दबाजी थी कि उन्होंने उनकी बिल्डिंग की चार दीवारी को फांदने की कोशिश की या फांदा और वहां जाकर के उनको गिरफ्तार किया। आ, वो देश को छोड़ के नहीं जा रहे थे, वो देश के एक प्रमुख व्यक्ति हैं। अगर उन्होंने घोटाले किए हैं, अगर उन्होंने भ्रष्टाचार किया है तो निस्संदेह उनको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन जब तक ये साबित नहीं होता कि वो वाकई घोटालेबाज हैं, तब तक उनके साथ धुर एक अपराधी की तरह अगर कोई आचरण एजेंसी करती है तो माना ये जा रहा है, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये तरीका गलत है और इसका मैसेज गलत जाता है। ये कहीं ना कहीं भारत को एक समृद्ध और एक एक मैच्योर लोकतंत्र होने का संकेत नहीं देता, या कम से कम उसकी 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 एक छवि इस तरह की बनती है जैसे कोई बनाना रिपब्लिक हो, या अगर बनाना रिपब्लिक न भी हो तो हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जहां थोड़े दिन के लिए डेमोक्रेसी आती है और फिर कभी मार्शल लॉ आ जाता है, कभी अर्धसैनिक तंत्र आ जाता है, कभी अर्ध डेमोक्रेसी आ जाती है। वहाँ भी जब एक सरकार पलटती है, दूसरी सरकार आती है, तो पीछे की सरकारों को लेकर एक अजीब तरह का विक्टिमाइजेशन कैंपेन चलता है और कुछ लोगों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया जाता है। पाकिस्तान में ऐसा अक्सर देखा गया है। तो ये बांग्लादेश में भी बहुत सारे ऐसे पड़ोसी मुल्कों की में ऐसे ऐसी झलकियाँ मिलती रही हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि भारत में भी उसी तरह का एक एक तरह का सिनारियो सामने आ रहा है जब सरकार बदलने के साथ भ्रष्टाचार के नाम पर बहुत सारे लोगों को, खासकर जो लोग मुखर विरोधी हैं या असहमति रखते हैं, उनको विक्टिमाइज किया जाए। हम बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि अगर किसी ने गलत किया तो उसके प्रति किसी तरह की मरुवत दिखाई जाए, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि जिन लोगों पर बेहद गंभीर आरोप हैं, जिन पर बाकायदे साक्ष्य हैं, वे लोग जैसे ही पाला बदलते हैं, अगर वो विपक्षी दल के नेता रहे हैं, वो सत्तारूढ़ दल में आ जाते हैं, तो उन पर सारे मामले ठंडे पड़ जाते हैं, उनकी फाइलें न जाने कहाँ चली जाती हैं, एजेंसीज उनके प्रति मुलायम हो जाती हैं, उनके प्रति किसी तरह की छापेमारी, किसी तरह की सुनवाई, किसी तरह की गिरफ्तारी, किसी तरह की हिरासत कुछ भी नहीं होता। असम से लेकर बंगाल के बहुत सारे नेताओं को हम जानते हैं जो पहले विपक्षी दलों में थे, बड़े प्रमुख नेता थे, ऑल ऑफ सडन उनका हृदय परिवर्तन हुआ और वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए और उनके खिलाफ कुछ भी कार्रवाई नहीं। तो कुल मिलाकर एक ये ट्रेंड दिखाई दे रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो विपक्षी दिग्गज कहे जाते हैं स्टेट्स में, कई राज्यों में, और वे बहुत सारे घोटालों में फंसे बताए जाते हैं। उनके बयान बदले, उनके बयान, उनकी बोल बदल गए हैं। ऐसा लगता है कि वो एक दबाव में हैं। अब देखिए, जो लोग दबाव में नहीं आ रहे हैं उनके खिलाफ तमाम तरह की कार्रवाई हो रही है। अब एक सज्जन है महाराष्ट्र के, राजनीति में बहुत उपद्रवी माने जाते रहे हैं, माफ़ कीजिएगा ये शब्द इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन ये मुझे लगता है बहुत उपयुक्त भी है। और वो जब चाहे तब हिंदी भाषियों के खिलाफ अभियान चलाते रहे हैं महाराष्ट्र में। लेकिन वो महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के जो चीफ हैं वो पिछले कई काफ़ी समय से सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अभियान चलाते रहे हैं, खासकर ईवीएम पर। ईवीएम के मुद्दे पर उनका कहना है कि इससे वोटर्स को मोबिलाइज किया जाता है खास ढंग से ही नहीं बल्कि इसमें धांधली भी की जाती है। ये आरोप सही है गलत है, इसके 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 तह में हम नहीं जा रहे हैं, लेकिन वो पिछले चुनाव में भी सत्तारूढ़ दल के खिलाफ उन्होंने जबरदस्त अभियान चलाया। अब उनके खिलाफ ईडी लगी हुई है। हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि ये गलत है या सही है, लेकिन सवाल यह है कि जब तक वो सत्ता के साथ थे तब तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जैसे ही वो आलोचक बने उनके खिलाफ अभियान लगातार शुरू हो गया है। तो इन घटनाक्रमों के बीच लोगों में सरकार के भ्रष्टाचार विरोधी अभियान पर गंभीर संदेह उभर रहे हैं। मीडिया में मामले पर बयानात भी आए हैं कि अगर सत्ता में रह चुके किसी विपक्षी नेता को अपने भ्रष्टाचार के लिए किसी तरह की सजा या तकलीफ नहीं झेलनी है तो वो दल बदलकर भाजपा का रास्ता नापे या फिर अपने दल में रहते हुए ही भाजपा की प्रत्यक्ष या परोक्ष मदद करे, जैसे इन दिनों बहुत सारे लोग कर रहे हैं। दोस्तों, हमारी जो अगली खबर है वो देश की एक बहुत महत्वपूर्ण खबर है, और महत्वपूर्ण खबर इसलिए है कि हमारे देश की जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन, उन्होंने शुक्रवार को कारपोरेट को बहुत सारा स्टिमुलस या प्रोत्साहन के जो कदम होते हैं उन्होंने उठाए। प्रोत्साहन के लिए उन्होंने बहुत सारे पैकेज का ऐलान किया और इसमें बैंकों के लिए सत्तर हज़ार करोड़ का ऐलान हुआ। कर्ज सस्ता मिल सकेगा ऐसा उनका कहना है। ऑटो सेक्टर के लिए, बैंकिंग सेक्टर के अलावा इनकम टैक्स में भी उन्होंने कुछ कारपोरेट और उद्योगपतियों या इस तरह के बहुत सारे जो उपक्रमी लोग हैं उनको राहत, टैक्स सरचार्ज जो लगा था बजट में उसे रिमूव कर दिया गया। तब मांग के बावजूद सरकार अड़ी रही कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए और सरकार लगातार जिद करती रही कि हम इस मांग को बिल्कुल नहीं मानते कि इस तरह के सरचार्ज को हटाया जाना है। लंबे समय तक इसको लेकर मांग होती रही, लेकिन सरकार ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। लेकिन अब दिलचस्प बात यह है कि सरकार बार-बार इस बात से इनकार कर रही थी कि किसी तरह का इकॉनमी में मंदी नहीं है, अर्थव्यवस्था में किसी तरह की कोई सुस्ती नहीं है, लेकिन अब स्वयं सरकार ने बगैर ये कहे कि मंदी है, सुस्ती है, स्लो डाउन है, उसने जितने उपाय किए हैं इसी समस्या को एड्रेस करने के लिए किए हैं। NITI Aayog के उपाध्यक्ष ने अभी दो दिन पहले कहा कि ये जो हालात हैं वो सत्तर साल में पहली बार इस तरह के पैदा हुए हैं, सरकार को जरूर एड्रेस करना चाहिए, इस सुस्ती को कैसे ख़त्म किया जाए। लेकिन दूसरे जो सरकार में बैठे लोग हैं, खासकर जो महत्वपूर्ण जो मामले देखते हैं, वित्तीय सलाहकार जो इस देश के हैं, उनका ये कहना था कि जो उद्योग है उस क्षेत्र को कतई पापा पापा नहीं चिल्लाना चाहिए। उन्होंने इसी तरह से बड़े ही पोएटिक अंदाज में कहा, ताकि उनको ये, उनका ये कहना था कि आ, अगर बार-बार सरकार से आप राहत की उम्मीद करते हैं तो हालात नहीं बदले जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, कुछ ही दिन पहले की बात है, द हिंदू अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक नोटबंदी के दौर के बाद देसी विदेशी जो कारपोरेट निवेश है उसमें 60 परसेंट की कमी आई है। ये हाल है इस देश का। लेकिन इन्फोसिस के चीफ एन आर नारायण मूर्ति अभी भी कह रहे हैं कि 300 साल में भारत को पहली बार ऐसा आर्थिक माहौल मिला है। ये विश्वास और आशा जगाता है। मूर्ति जी ने यूपी के सीएम योगी जी और गीता प्रेस की जो भूमि है गोरखपुर, वहां किसी समारोह में संभवतः ये बात कही। मूर्ति जी जो हैं उन्हीं उन्हीं का जो आधा नाम यूं कहा जाए कृष्णमूर्ति हैं सुब्रमण्यम, जिनकी बात मैं कर रहा था पहले, भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार जो हैं, जब सब दिग्गज ये पद छोड़ गए तब वो आए हैं, युवा हैं, खासे उत्साही हैं। उन्होंने 22 अगस्त को जो बात कही उससे तो एक बात समझ में आती है कि उनको स्वयं भी नहीं मालूम था आर्थिक सलाहकार होने के बावजूद देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार कि आखिर उनकी सरकार अगले दिन क्या कदम बढ़ा रही है। उन्होंने पापा बचाओ मानसिकता छोड़नी होगी का आह्वान किया, लेकिन अगले ही दिन सरकार जो है बाकायदे पापा बनकर, अगर इसको प्रतीकात्मक ढंग से कहा जाए तो पेट्रोनाइज एक तरह से या संरक्षक बनकर इंडस्ट्री को उबारने में आगे आई और उसने पैकेज का ऐलान किया। एफपीआई पर जो सरचार्ज था वो नहीं लगेगा, इसका ऐलान होते ही कंपनियों में जरूर खुशी आई है, लेकिन सवाल इस बात का है कि इस प्रोत्साहन पैकेज से जनता को क्या मिला है। जनता आर्थिक बदहाली के जिस दौर से गुजर रही है, बेरोजगारी जिस कदर बढ़ रही है, लोगों की क्रय शक्ति जिस तरह कमजोर हो रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन का बहुत बुरा हाल है, आखिर इसको कौन एड्रेस करेगा? तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि ये जो खबर आपने आज के आज सुबह के अखबारों में पढ़ी होगी, क्योंकि निर्मला सीतारमन जी ने ऐलान किया पैकेज का, प्रोत्साहन का, उस खबर की रोशनी में जरूर ये सवाल आपके दिमाग में उठेगा कि आखिर इस पूरे घोषणा से, इस पूरे ऐलान से आपको क्या मिला है, आम जनता को क्या मिला है। और दोस्तों, हमारी जो आ, एक और बात जो बहुत महत्वपूर्ण है इसी खबर से जुड़ी हुई कि इस वक्त डॉलर के मुकाबले भारत का जो रुपया है उसकी कीमत बहत्तर यानी एक डॉलर बहत्तर रुपए के बराबर है। मुझे याद है कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के कार्यकाल में एक बार रुपया डॉलर के मुकाबले साठ इकसठ हो गया, यानी साठ इकसठ रुपए का एक डॉलर। उस वक्त हमारे देश के मौजूदा प्रधानमंत्री गुजरात के मुख्यमंत्री थे। उन्होंने बड़ी दिलचस्प बात कही थी और उन्होंने ये कहा था कि ये क्या हो रहा है अर्थव्यवस्था के साथ, जैसी सरकार है वैसी अर्थव्यवस्था है। माने उन्होंने इतनी आलोचना की डॉलर के मुकाबले रुपए की का जो अवमूल्यन है उसको लेकर कि मनमोहन सिंह की सरकार की धज्जियां उड़ाकर रख दी। आप देखिएगा इस वीडियो को जो हम आपके सामने जरूर पेश करेंगे।
मैं शासन में बैठा हूं, मुझे मालूम है इस प्रकार से रुपया इतनी तेजी से गिर नहीं सकता। अरे ये नेपाल का रुपया नहीं गिरता है, बांग्लादेश की करेंसी नहीं गिरती है, पाकिस्तान की करेंसी नहीं गिरती, श्रीलंका की करेंसी नहीं गिरती। क्या कारण है हिंदुस्तान का रुपया पतला होता जा रहा है? ये जवाब देना पड़ेगा आपको। देश आपसे।
हमारी अगली जो खबर है साथियों वो है रैदास मंदिर ध्वंस के विरोध में दलित बहुजन की दिल्ली में बड़ी रैली। वो मैं समझता हूं कि इस हफ्ते की बहुत महत्वपूर्ण खबर है। जिस दिन जिस दिन चैनलों में p chidambaram की गिरफ्तारी के नाटकीय फुटेज छाए हुए थे, उस दिन की दरअसल वो सबसे बड़ी खबर थी।
लेकिन अपने देश के टीवी चैनलों का हाल ज़बरदस्त है, अभूतपूर्व है। दुनिया के किसी भी देश में, खासकर किसी बड़े लोकतांत्रिक देश में ऐसा टेलीविज़न आप नहीं देखेंगे। एक ही खबर को पकड़ता है, सुबह से लेकर रात तक उसी पर चलता है। दुनिया की, भारत की किसी भी क्षेत्र की कोई और खबर उसकी नज़र में नहीं आती। दोस्तों, और आ, हमारी अगली खबर जो है वो इस सप्ताह की है कि गाजियाबाद में सीवर सफाई करने वाले जो कर्मचारी हैं वो एक दिन वहाँ उतरे थे आ, सीवर सफाई करने, उनमें पाँच लोगों की दम घुटने से मौत हो गई। बीते कुछ सालों में सीवर साफ करने के लिए जो कर्मचारी अंदर घुसते हैं वो लगभग बीस हजार से अधिक लोग इस देश में मौत के शिकार हो चुके हैं। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जो मुल्क चांद पर जाने की तैयारी कर रहा है, बल्कि कुछ ही दिन के अंदर चांद पर उसका एक जहाज उतर जाएगा, चंद्रयान। बहुत सारे लोग सपना देख रहे हैं कि चांद पर हम प्लाट खरीदेंगे, शायद KASHMIR के बाद अगला नंबर वहीं प्लाट खरीदने का होगा बहुतों का। लेकिन उस मुल्क में सीवर की सफाई के लिए मशीनरी, उपकरण ईजाद नहीं किया जाता। अच्छा, कल्पना कीजिए आप ईजाद नहीं करते क्योंकि आविष्कारों पर आपका ज़्यादा जोर नहीं है, इन्वेंशंस पर आपका जोर नहीं है, निर्माण मैन्युफैक्चरिंग पर आपका जोर नहीं ज़्यादा है, आपका फेक न्यूज़ की मैन्युफैक्चरिंग पर ज़्यादा जोर है, अफवाहों के आप बादशाह ज़्यादा हैं, लेकिन आप आयात तो कर सकते हैं। जिन छोटे-छोटे मुल्कों में सीवर की सफाई के लिए उपकरण ईजाद किए गए हैं, बनाए जाते हैं, मैन्युफैक्चर किए जाते हैं, वहां से आप आयात कर सकते हैं। लेकिन आप दुनिया भर की जूता चप्पल से लेकर प्लास्टिक तक, कॉस्मेटिक से लेकर के कपड़े तक सब कुछ आयात कर सकते हैं, लेकिन सीवर सफाई करने के लिए उपकरण, मशीनरी आप आयात नहीं कर सकते हैं। कमाल का लोकतंत्र है। चंद्रयान चंद्रमा की तरफ बढ़ता हुआ और दूसरी तरफ सीवर की सफाई में उतरने वाले कर्मचारियों की मौत। इस लोकतंत्र को आप क्या कहेंगे? और साथियों, इस हफ्ते की हमारी आखिरी जो खबर है वो बहुत दुखद है, बल्कि दो, दो दुखद खबरें हमें हैं इस, इस हफ्ते। दो बड़ी हस्तियां जो देश की हैं उनका निधन हुआ है। पूर्व केंद्रीय मंत्री Arun Jaitley जो भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता रहे हैं, 24 अगस्त को उनका निधन हो गया। दूसरी खबर, महान संगीतकार khayyam साहब का 19 को, 19 अगस्त को इंतकाल हो गया। khayyam साहब न केवल एक महान संगीतकार थे बल्कि एक जिंदा दिल इंसान भी थे।
तरक्की पसंद सोच के khayyam साहब ने जिन गीतों को लयबद्ध किया, अपने संगीत से संवारा, वो आज इस मुल्क में लोगों की जुबान पर है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक उन गीतों को गुनगुनाते हैं। असंख्य गीत हैं। बहुत सारे संगीतकारों, गायकों के कुछ गीतों को खोजना पड़ता है। khayyam साहब के पास जो खजाना है उसमें गीतों की महान लड़ियां हैं। आप जहां भी जाइए, जहां भी उंगली रखिए, जहां भी आपकी मेमोरी जाएगी, वो khayyam साहब के वो महान गीत आपको ज़रूर याद आएंगे। मैं चलते चलते khayyam साहब का एक गीत, आजकल जानते हैं कई बार होता है कि जो गीत रिकॉर्डेड हैं उनको बजाने पर आजकल कॉपीराइट का ऐसा मामला, ऐसा झमेला पैदा हो गया है कि बहुत सारी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। तो हम कोई गीत बजाना चाहें भी तो थोड़ी मुश्किलात आ गई हैं, आजकल कानूनी पेंच हो गए हैं, लेकिन हम ज़रूर गाएंगे, पढ़ेंगे एक गीत जो साहिर साहब का लिखा है, साहिर लुधियानवी का, और जिसे khayyam साहब ने अपने संगीत से लयबद्ध किया, संवारा। वो गीत है, वो सुबह कभी तो आएगी, वो सुबह कभी तो आएगी, इन काली सदियों के सर से जब रात का आंचल ढलकेगा, जब अंबर झूम के नाचेगा, जब धरती नगमे गाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। जिस सुबह की खातिर जुग जुग से हम सब मर मर कर जीते हैं, जिस सुबह की अमृत की धुन में हम जहर के प्याले पीते हैं, इन भूखी प्यासी रूहों पर एक दिन तो करम फरमाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी।